Study I Q I S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। इतिहास गवाह है प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Sufi influence in Mughal rule. Welcome to study I Q. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि हिंदुस्तान का इतिहास कई साम्राज्यों के उतार चढ़ाव की एक अद्भुत कहानी है। जब भी हम इन साम्राज्यों या एम्पायर्स की चर्चा करते हैं तो अक्सर हम उनके पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और सोशल एस्पेक्ट्स की बात करते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं रिलीजियस एस्पेक्ट्स की अनदेखी कर दी जाती है, जबकि उस समय रिलीजन का बहुत बड़ा प्रभाव समाज, अर्थव्यवस्था और राजनीति पर होता था। मिडीवल काल की बात करें तो एक नया प्रोमिनेंट रिलीजियस डेवलपमेंट जो दिखता है वो था सूफिज्म का भारत में फैलाव। इन सूफीज और mughal रूलर्स के बीच एक ऐसा कनेक्शन था जो कहीं ना कहीं एम्पायर को प्रभावित करता था। आज की इस कहानी में हम mughal emperors पर इसी सूफी इन्फ्लुएंस की चर्चा करने जा रहे हैं। आइए सबसे पहले ये समझते हैं कि आखिर ये सूफीज कौन थे और उनके प्रिंसिपल्स क्या थे। What is Sufism? दोस्तों, इंडिया में आज कई सूफी संतों की दरगाह पर लोग सजदा करने जाते हैं, फिर चाहे वो किसी भी धर्म के लोग हों। सूफिज्म दरअसल इस्लाम का एक मिस्टिकल फॉर्म है जिसमें गॉड को स्पिरिचुअल यानी आध्यात्म के रास्ते से ढूंढा जाता है। इसमें मटीरियलिज्म या भौतिकवाद की कोई जगह नहीं होती। सूफिज्म इस्लाम का वो रूप है जिसमें एसेटिसिज्म यानी तपस्वी जीवन पर जोर दिया जाता है। इसमें गॉड के प्रति लव और डिवोशन का सबसे ज्यादा महत्व होता है। पूरी दुनिया और इंडिया में सूफिज्म के कई स्कूल्स देखने को मिलते हैं। ये सभी स्कूल्स अपना ओरिजिन प्रॉफिट मोहम्मद के समय से ही ट्रेस करते हैं। सूफिज्म का ज्ञान प्रसार करने वाले को सूफी कहा जाता है। सूफी शब्द अरबिक वर्ड सूफ से डिराइव किया गया है, जिसका मीनिंग है वन हू वेयर्स वुल। ऐसा इसलिए क्योंकि तपस्वियों को जनरली वुलन क्लोथ से जोड़ा जाता रहा है। एक सूफी को वली या फकीर भी बोला जाता है। दोस्तों, इंडिया की बात करें तो सूफिज्म यहां सेवेंथ सेंचुरी में आया, जिसे सऊदी अरेबिया से मर्चेंट्स लेकर आए। ये मर्चेंट्स इंडिया के वेस्टर्न कोस्टल रीजन में ट्रेड करते थे। इसके बाद नॉर्थ इंडिया में सूफिज्म की शुरुआत एट्थ सेंचुरी में हुई, जब इस्लामिक रूलर्स ने मुल्तान और सिंध को कैप्चर किया। लेकिन सूफिज्म का प्रोमिनेंस बढ़ा दिल्ली सल्तनत के रूल में। सूफिज्म एक तरह से इस्लाम के अंदर एक लिबरल रिफॉर्म मूवमेंट था। ट्वेल्थ सेंचुरी तक सूफीज ट्वेल्व ऑर्डर्स में ऑर्गेनाइज हो चुके थे, जिन्हें सिलसिला कहते थे। बारह में से इंडिया में चार सबसे पॉपुलर सिलसिला थे, चिश्ती, सुहरावर्दी, कादिरिया और नक्शबंदी। इनमें से इंडिया में सबसे पॉपुलर हुआ चिश्ती सिलसिला। इसको इंडिया में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती द्वारा स्थापित किया गया था। प्रसिद्ध सूफी सेंट निजामुद्दीन औलिया भी इसी सिलसिला से थे।
सुहरावर्दी सिलसिला पंजाब और मुल्तान में कन्फाइंड रहा, जिसको शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने स्थापित किया। वहीं नक्शबंदी सिलसिला की शुरुआत ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी ने की और कादरी सिलसिला को शेख अब्दुल कादिर और उनके सन्स ने mughal रूल के दौरान किया। दोस्तों, ये तो बात हुई सूफिज्म और उनके कुछ महत्वपूर्ण सिलसिला की, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यह उठता है कि आखिर mughals को सूफिज्म के सपोर्ट की जरूरत क्यों पड़ी? आइए इसको समझते हैं। How Sufism influenced Mughal emperors. दोस्तों, हम सभी जानते हैं कि mughal empire की शुरुआत 1526 में हुई, जब ज़हीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने इब्राहिम लोदी को फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत में डिफीट किया। बाबर का रेन सिर्फ चार साल रहा, जिसके बाद 1530 में उन्हें उनके बेटे हुमायूं ने सक्सीड किया। दोनों ही एम्परर्स का रेन काफी संघर्ष भरा था, क्योंकि दोनों ही एम्परर्स का मेन मकसद था एम्पायर को कंसोलिडेट करना, यानी अभी तक वो अपने एम्पायर को एकजुट नहीं कर पाए थे और स्टेबिलिटी कायम नहीं हुई थी। हुमायूं को सक्सीड किया जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर ने। अकबर के शासनकाल में ही एम्पायर अच्छी तरह एस्टैब्लिश हो पाया। mughals के इतिहास में सबसे महान एम्परर अकबर को ही माना जाता है। अकबर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर समय समय पर आते रहते थे। अकबर उनकी टीचिंग्स और फिलॉसफी से काफी प्रभावित थे। यही वो जगह है जहां पर वो एक पुत्र की कामना करने के लिए आया करते थे। एम्परर अकबर एक और सूफी सेंट से इन्फ्लुएंस थे, जिनका नाम था शेख सलीम चिश्ती। ऐसा बताया जाता है कि अकबर उनके पास भी एक पुत्र की याचना लेकर गए। उनकी ब्लेसिंग के बाद अकबर को तीन बेटों की प्राप्ति हुई। उनकी रिस्पेक्ट के लिए अकबर ने अपने पहले पुत्र का नाम सलीम रखा। यही नहीं, उन्होंने सलीम चिश्ती के लिए फतेहपुर सीकरी में टूम भी बनवाया। ये शो करता है कि अकबर चिश्ती सिलसिला के सूफी से कितना प्रभावित थे। इंडिया की पॉलिटिकल हिस्ट्री में mughals ने जल्द ही गवर्नेंस के तौर तरीकों को समझ लिया था और उसके साथ ही उस पॉलिटिकल थियरी को भी उन्होंने अच्छे से समझ लिया था, जिससे वो इतने बड़े डाइवर्स सबकॉन्टिनेंट को मैनेज और कंट्रोल कर पाते। इंडिया के लंबे इतिहास में हमेशा ही रिलीजन और पॉलिटिकल पावर के बीच एक गहरा नाता रहा है। mughal period में भी ये उतना ही सच था। पॉलिटिकल पावर को रिलीजन के नाम से जस्टिफाई करना एक ऐसा सच था जिसे झुठलाया नहीं जा सकता। एक तरफ सूफीज जैसे मिशनरीज थे जिन्हें अपना काम इफेक्टिवली करने के लिए राजाओं की सहायता की जरूरत थी, यानी उन्हें पॉलिटिकल पैट्रनेज और प्रोटेक्शन दोनों की ही जरूरत थी। वहीं दूसरी तरफ रूलर्स को भी इन रिलीजियस पर्सन से लेजिटिमेसी की आवश्यकता थी, क्योंकि ये मिशनरीज आम लोगों में काफी पॉपुलर थे। इन मिशनरीज के सपोर्ट से mughal emperors को एक फायदा और भी था। सूफीज के सपोर्ट से यह बात मानी जाती थी कि राजा के पास अब सीधे गॉड की ब्लेसिंग है, जिससे राजा पर लोगों का विश्वास और भी पुख्ता हो जाता था।
चिश्ती, सुहरावर्दी, फिरदौसी, कादिरी जैसे सूफी लीनेजेस अपने लिबरल प्रिंसिपल्स के लिए जाने जाते थे। ये सभी सेंट्स भले ही शरीयत या मुस्लिम लॉ के फॉलोअर थे, लेकिन इसके बावजूद बिगट्री या फैनेटिसिज्म से फ्री थे, यानी उनमें किसी तरह की कट्टरता नहीं थी। सूफीज किसी भी तरह के कम्युनल बायस या सांप्रदायिक पूर्वाग्रहों से मुक्त थे, फिर चाहे वो किसी भी धर्म के ही क्यों ना हो। mughals को जल्द ही इस अप्रोच की वैल्यू समझ आ चुकी थी। उनके सामने अब दो बातों के बीच लड़ाई थी, या तो वो इंडिया के डाइवर्स एनवायरनमेंट में कॉम्प्रोमाइजेस और अकोमोडेशन करते, या फिर इस्लामिक लॉज और सुन्नी प्रिंसिपल्स पर जोर देते। और इन दोनों रास्तों के बीच जो स्ट्रगल थी, इन्हीं से mughals और सूफीज के बीच के रिलेशंस को समझा जा सकता है। आइए देखते हैं कैसे। Inclusive culture of Mughal rule. दोस्तों, ये हम सभी जानते हैं कि mughal empire का नेचर इंक्लूसिव था, जिसमें इंडियन राजपूत्स के साथ साथ ईरानियन शियाज को भी एडमिनिस्ट्रेशन की हाई पोस्ट्स में जगह दी गई थी। यानी mughal रूल एक लिबरल इस्लामिक पॉलिटिकल और कल्चरल ट्रेडिशन को फॉलो करता था। इसी के चलते mughals ने चिश्तीज और कादरीज की डिवोशनल प्रैक्टिसेस को भी जगह दी। शेख अब्दुल रहमान चिश्ती एक सेवनटीन्थ सेंचुरी सूफी स्कॉलर थे। उन्होंने अपनी किताब मीरातुल असरार में सूफिज्म के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स बताए। उन्होंने कहा कि कैसे एक सूफी इस्लाम को फॉलो करते हुए भी इंडियन सूफिज्म के अंतर्गत रह सकता है। उनका मानना था कि इस्लाम को सिर्फ एक ही डेफिनेशन में बांधा नहीं जा सकता और इसलिए वो अपना अलग ही लिबरल इंटरप्रिटेशन बनाया करते थे। इसका फायदा mughal रूलर्स को भी मिला, जहां वो हिंदुस्तान के हर तबके के लोगों को साथ लेकर चलने में सफल रहे। लंबे समय तक यही सिलसिला चलता रहा, जहां चिश्ती और कादरी ऑर्डर के सूफीज के लिबरल प्रिंसिपल्स के कारण mughals को एक बड़े एम्पायर को कंसोलिडेट करने में मदद मिली। साफ है कि सूफीज ने भी mughal रूल को बनाने में एक महत्वपूर्ण योगदान दिया। mughals और सूफीज के बीच पहला चेंज आया औरंगजेब के रूल के दौरान। आइए जानते हैं कैसे। सूफीज ड्यूरिंग औरंगजेब रूल। दोस्तों, औरंगजेब के एम्परर बनने तक mughal empire अपने पीक पर पहुंच चुका था। उनका रेन शुरू हुआ 1658 में। औरंगजेब के कमान संभालने से पहले उनके भाइयों के साथ थ्रोन के लिए एक कड़ा संघर्ष हुआ। औरंगजेब नक्शबंदी ऑर्डर के सूफिज्म से प्रभावित थे। नक्शबंदी सिलसिला के फेमस सूफी शेख अहमद सिरहिंदी इस्लाम के हनाफी इंटरप्रिटेशन के सपोर्टर थे। हनाफी इस्लाम का एक ऑर्थोडॉक्स फॉर्म है। इसके अलावा नक्शबंदी सूफीज वेल्थ और पावर को सही मानते थे। mughal रूलर्स को इस तरह के ऑर्थोडॉक्स आइडियाज इससे पहले कभी इन्फ्लुएंस नहीं कर पाए थे, लेकिन सिरहिंदी के सक्सेसर्स ने इसमें सक्सेस पाई और औरंगजेब के रेन में उन्हें अच्छी तवज्जो दी जाने लगी। औरंगजेब ने सत्ता हासिल करने के लिए अपने भाइयों की हत्या तक करवाई।
जो कहीं ना कहीं यह दिखाता है कि उन पर नक्शबंदी आइडियाज का प्रभाव था। इसके बाद नक्शबंदीज को पावर और प्रेस्टीज दोनों ही मिल गई। सूफी सिरहंदी के सक्सेसर शेख मोहम्मद मासूम ने तो यह तक कह डाला कि औरंगजेब के भाई दारा शिकोह के एग्जीक्यूशन के पीछे उन्हीं का हाथ था। इस बात से औरंगजेब पर उनका इन्फ्लुएंस साफ दिखाई पड़ता है। दोस्तों, ये बात आज विश्वविख्यात है कि औरंगजेब का रूल एक कट्टरवादी दृष्टिकोण का रूल था। mughal पॉलिटी का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ और हर जगह ब्लडशेड हुआ और नक्शबंदी सूफिज्म की पकड़ और भी गहरी होती चली गई। और इसका रिजल्ट ये हुआ कि औरंगजेब का रेन खत्म होते होते एम्पायर में चारों तरफ एक तनाव और हिंसा का माहौल बन गया। औरंगजेब का रेन 1707 में खत्म हुआ। दोस्तों, औरंगजेब के रेन के बाद मानो mughal empire की नींव एक तरह से डगमगा गई। यह सच है कि उनके रेन में ही एम्पायर का डिक्लाइन शुरू हो चुका था, लेकिन उतना ही बड़ा सच यह भी है कि औरंगजेब एक केपेबल रूलर था। उनका डिटर्मिनेशन काफी स्ट्रांग था, लेकिन उनके बाद उनके सक्सेसर्स वीक रूलर्स थे जो सिर्फ ऐशो आराम की जिंदगी चाहते थे। औरंगजेब के बाद के कुछ सक्सेसर्स को नक्शबंदी सूफीज ने ही नॉमिनेट किया था। इन्हीं सूफीज के सपोर्ट के कारण ही वो राजा भी बन पाए। इसके बावजूद वो अगर स्ट्रांग होते तो शायद एम्पायर को संभाल पाते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वीक होने के कारण एम्पायर का तेजी से पतन शुरू हो गया। लेकिन औरंगजेब के रेन के कुछ किस्से और भी थे जिन पर नजर डालना जरूरी है, जो शायद हमें यह बता पाएं कि सूफीज का सोसाइटी और mughal रूल पर इन्फ्लुएंस कितना गहरा था। इनमें से सबसे पहला है हिंदू टेक्स्ट्स का ट्रांसलेशन। दोस्तों, जैसा कि हमने पहले देखा सेवनटीन्थ सेंचुरी सूफी स्कॉलर अब्दुर रहमान के बारे में, जिन्होंने सूफिज्म के फीचर्स के बारे में बताया। अब्दुर रहमान ने एक किताब और लिखी जिसका नाम था मिरातुल मखलूकात। यह दरअसल एक इमेजिनरी टेक्स्ट था जिसको उन्होंने इंडियन संस्कृत टेक्स्ट पुराणास का ट्रांसलेशन बताया। काल्पनिक होते हुए भी mughal कोर्ट में इसको पुराणास का ट्रांसलेशन माना जाने लगा। इससे पहले रामायण और महाभारत का ट्रांसलेशन अकबर के समय में ही करवाया जा चुका था। अब्दुर रहमान ने भागवत गीता का ट्रांसलेशन भी किया। मिरातुल मखलूकात में बड़ी ही सूझबूझ से उन्होंने ब्राह्मणिकल हिंदू गॉड्स की टाइमलाइन को इस्लामिक टाइमलाइन का हिस्सा ही बताया। उन्होंने हिंदूज को भी एडम का ही वंशज बताया। ह्यूमंस के रहने के लिए गॉड्स को माउंटेन्स में जाना पड़ा, लेकिन जब भी कोई इनजस्टिस होता तो उसके लिए गॉड को ही आना पड़ता। ये कहानी कहीं ना कहीं महाभारत से इन्फ्लुएंस्ड थी और इस तरह के टेक्स्ट्स ने कहीं ना कहीं mughal कोर्ट में हिंदूज के लिए भाईचारे की भावना को जन्म दिया। क्योंकि अब्दुर रहमान एक चिश्ती ऑर्डर के सूफी स्कॉलर थे, इसलिए उनके इस लिबरल आइडिया ने सोसाइटी को एक तरह से जोड़ने का काम किया।
एक इंटरेस्टिंग किस्सा दारा शिकोह से जुड़ा हुआ है। दारा शिकोह अपने भाई औरंगजेब के कंपैरिजन में एक अनऑर्थोडॉक्स मुस्लिम थे। वो सूफिज्म के साथ गहराई से जुड़े हुए थे, लेकिन साथ ही वो इंडिया के स्पिरिचुअल कल्चर से भी प्रभावित थे। उन्होंने कई हिंदू पंडित्स को बुलाकर सलाह मशविरा करके 50 उपनिषद्स का ट्रांसलेशन करवाया और साथ ही उन्होंने भागवत गीता और योग वशिष्ठ का भी ट्रांसलेशन करवाया। उनके इस लिबरल बिहेवियर को देखकर औरंगजेब ने उन्हें इस्लाम के अगेंस्ट बताकर मरवा दिया। यहां पर एक तरह से देखा जाए तो दो सूफी आइडियोलॉजीज की लड़ाई हो रही थी। एक तरफ चिश्ती प्रिंसिपल्स के दारा शिकोह और दूसरी तरफ नक्शबंदी प्रिंसिपल्स के औरंगजेब। ये पहला प्रमाण था जो ये दर्शाता है कि औरंगजेब का झुकाव नक्शबंदी आइडियाज की तरफ था, जो आगे चलकर उनके रेन में भी दिखाई पड़ा। दोस्तों, अभी तक तो हमने mughal रूलर्स और सूफीज के बीच कनेक्शंस को समझा, लेकिन आपको बता दें कि सूफी इन्फ्लुएंस सिर्फ एम्परर्स तक सीमित नहीं था। उनके घरेलू संबंधों में भी सूफिज्म का असर दिखाई पड़ा, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट थी राजकुमारियां। आइए देखते हैं कैसे सूफिज्म ने mughal प्रिंसेसेस को प्रभावित किया। Influence on mughal princesses. दोस्तों, औरंगजेब ने जब दारा शिकोह की हत्या करवाई, इस खबर से mughal हाउस होल्ड में भी कोलाहल मच गया। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट राजकुमारियां थीं औरंगजेब की दो सिस्टर्स जहां आरा और रोशन आरा, और एक उनकी डॉटर ज़ेबुनिसा। जहां आरा अपने दूसरे भाई दारा शिकोह के काफी करीब थी, इसलिए जाहिर सी बात है कि वो सूफिज्म से भी प्रभावित थी। वो मोइनुद्दीन चिश्ती की बहुत बड़ी फॉलोअर थी। जहां आरा कश्मीर की एक प्रसिद्ध कादरी सूफी मुल्ला शाह बदख्शी की भी फॉलोअर बन गई थी। उन्होंने सूफिज्म पर कई किताबें भी लिखी। इतना ही नहीं, उन्होंने अपनी मृत्यु के बाद अपनी पूरी संपत्ति चिश्ती श्राइन्स को दान में देने का फैसला किया था। औरंगजेब की दूसरी सिस्टर रोशन आरा नक्शबंदी सूफिज्म की बड़ी फॉलोअर थी। ऐसा बताया जाता है कि रोशन आरा सूफिज्म में इतना लीन हो चुकी थी कि वो खुद एक सूफी कहलाने के योग्य हो गई थी। तीसरी है औरंगजेब की बेटी ज़ेबुनिसा, जिन्होंने एक नक्शबंदी सूफी के अंडर में शिक्षा प्राप्त की। जाहिर है कि उनका झुकाव नक्शबंदी सूफिज्म की तरफ था। इस तरह दोस्तों हम कह सकते हैं कि mughal रूलर्स पर सूफिज्म का एक गहरा प्रभाव दिखाई पड़ता है, जिसने न सिर्फ रूलर्स की पर्सनल लाइफ को इन्फ्लुएंस किया, बल्कि उनकी पॉलिसीज पर भी अपनी छाप छोड़ी। कंक्लूजन। आज की कहानी में हमने एक ऐसे टॉपिक पर बात की जिसे शायद ही इतिहास में सुनाया जाता है। जनरल सोसाइटी पर तो हमने सूफिज्म के इन्फ्लुएंस को कई बार सुना और पढ़ा हुआ है, लेकिन आज हमने सीधे mughal रूलर्स पर इसके प्रभाव की चर्चा की। हमने देखा कि किस तरह सूफिज्म और mughals एक दूसरे पर डिपेंडेंट थे और कैसे इसने ओवरऑल एम्पायर को दिशा देने का काम किया। अंत में एक मजेदार बात, mughal dynasty के आखिरी एम्परर बहादुर शाह जफर की मृत्यु भी एक सूफी पोएट्री गाते हुए ही हुई। study IQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।